प्रेगनेंसी के दौरान अक्सर महिलाएं इस बात को लेकर काफ़ी चिंता में रहती हैं कि उनका पेट कड़क क्यों हो रहा है, यानी कि प्रेगनेंसी के दौरान उनका pait tight क्यों हो रहा है। इसके पीछे काफ़ी कारण होते हैं और इसको लेकर कई बार गर्भवती महिलाएं काफ़ी परेशान हो जाती हैं। तो आखिर इसके पीछे क्या कारण है, प्रेगनेंसी के दौरान पेट कड़क क्यों होता है और कब आपको इसको लेकर परेशान होना है, यही आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। कब ये बिल्कुल नॉर्मल होता है और कब आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, तो जानने के लिए वीडियो को जरूर देखिएगा एंड तक। साथ ही चैनल पर नए हैं तो मेरे इस channel pregnancy care and advice को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं के अंदर बहुत से बदलाव होते हैं और पेट का कड़क हो जाना उनमें से एक बदलाव है। हालांकि ये कुछ मिनटों के लिए होता है और उसके बाद फिर बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो चलिए आप जान लेते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान पेट कड़क होने के कारण क्या-क्या होते हैं। प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर में कई बार गैस और कब्ज के कारण गर्भवती महिलाओं का पेट कड़क हो जाता है, क्योंकि इस दौरान गर्भवती महिलाओं के शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन नामक हार्मोन का लेवल तेजी से बढ़ने लगता है और ये हार्मोन गर्भवती महिलाओं के डाइजेस्टिव सिस्टम को स्लो कर देता है, जिसकी वजह से गर्भवती महिलाओं को गैस या फिर कब्ज की शिकायत हो जाती है और उन्हें अपना पेट कड़क महसूस होता है। दूसरा कारण है गर्भ में शिशु का तेजी से बढ़ना। प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर में यूट्रस में शिशु तेजी से बढ़ना शुरू होता है, जिससे pait tight और कड़क महसूस होता है। साथ ही कई बार थोड़ी देर के लिए ऐसे में कसावट भी पेट में महसूस होती है और ये इसलिए होता है क्योंकि इस दौरान पेट की मांसपेशियों में तेजी से खिंचाव होता है। तीसरा कारण है ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शंस। प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही के दौरान गर्भवती महिलाओं को ब्रैक्सटन हिक्स यानी कि फॉल्स लेबर पेन्स स्टार्ट हो सकते हैं। ये संकुचन 15 से 20 सेकंड या कभी-कभी 1 मिनट तक के हो सकते हैं और इस दौरान आपको अपना पेट कड़क भी महसूस हो सकता है। लेकिन आपको बता दूं, ये जो पेट कड़क है ये कुछ देर के बाद खुद से ही ठीक भी हो जाता है। इसके अलावा जब आप प्रेगनेंसी के तीसरे ट्राइमेस्टर में यानी कि तीसरी तिमाही में पहुंच जाती हैं तो उस दौरान शिशु का विकास इतना हो चुका होता है कि शिशु को पेट में मूवमेंट करने के लिए जगह कम पड़ने लगती है। ऐसे में आपके पेट पर शिशु का दबाव पड़ने लगता है, जिसकी वजह से कई बार पेट कड़क महसूस होता है। इसके अलावा पांचवें महीने के बाद जब शिशु मूवमेंट शुरू करता है तो उसके बाद भी कई बार शिशु के मूवमेंट करने की वजह से पेट कड़क होता है, लेकिन शिशु सबसे ज्यादा मूवमेंट प्रेगनेंसी के सातवें महीने में करता है और जब वो तेजी से मूवमेंट करता है तो उसका दबाव आसपास की मांसपेशियों पर पड़ता है और पेट थोड़ी देर के लिए कड़क हो जाता है, जो कि बिल्कुल सामान्य है। ऐसे में आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं होती। साथ ही अगर आपकी प्रेगनेंसी का आठवां या फिर नौवां महीना चल रहा है और ऐसे में आपका pait tight हो रहा है यानी कि पेट कड़क हो रहा है, साथ ही आपके पेट में और पीठ में बहुत तेज दर्द हो रहा है और ये जो दर्द है धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है, तो इसको आपको इग्नोर नहीं करना है। ऐसे में आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना है, क्योंकि हो सकता है ये वो समय हो जब आपकी डिलीवरी होने वाली हो। इसके साथ ही आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में यानी कि 1 से लेकर 3 महीने के दौरान अगर आपको ब्लीडिंग होती है यानी कि स्पॉटिंग अगर आपको हो रही है, पेट आपका साथ में कड़क हो रहा है, पेट में तेज दर्द हो रहा है, तो इसे भी आपको इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि ये मिसकैरेज का संकेत है और ऐसे में भी आपको तुरंत अपने डॉक्टर से मिलना है। तो दोस्तों ये थी जानकारी प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर से, यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर से लेकर प्रेगनेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर तक पेट कड़क होने के कारणों के बारे में। मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।